तो देखो प्यारे बच्चों इस वाले कोश्चन को देखो गें यहां पर तो एक पाइडिकल बच्चों एक सीधी लाइन में चला यह सीधी लाइन में बड़े अराम से जारा कोई दिक्कत परसानी वाली मुसीवत वाली बात है नहीं जाने दो हम क्यों छेड़ है इसको तो ऐने में यह सीधी जा रहा है का फॉर सेक्टिघन पार्डिक्ल मुसी ह। इसकी जो विलाजीटी है वेडे डिस्ट्रिस्ट्लेएंट एक्स के साथ कैसे वहमें निकलना है तो तो यह कहता है पार्ट इसक्टिघ है सप्लाइज बायिए रेली है घ्ठा इसक्टियन बच्णे अगर देखोगे instantaneous power याद करो फार्मूला instantaneous power का तो instantaneous power जो होता है f.b होता है force f.product of two vector होता है दोनों एक ही line में है तो f.b आ जाएगा तो यहां से तुम देखोगे instantaneous power आ जाएगा force is equal to ma that is velocity b यहां जहें लिख सकते हैं तो जब यहाँ पर velocity और displacement में पावर कॉंस्टेंट है तो एकसलेशन का एक और फार्मूला है आपको याद होगा velocity dv over dx displacement के टर्म में तो m और velocity v acceleration को लिख दिये b dv over dx तो इसको अगर acceleration को मैं इतना लिख देता हूँ तो mv square dv over dx यहां से आ जाएगा that is a power p तो यहां से अब हमें displacement इधर आ जाएगा इधर बचेगा m by p जो की constant है v square dv जो की variable है तो इसको मैं proper limit के साथ अगर integrate कर लेता हूँ यहां पे तो यह integration से बाहर आ जाएगा और यह चीज constant है तो इधर x बचेगा और इधर बचेगा m by p बाहर आ जाएगा और यहां v का integration जो बताएगा v की power q बचेगा और divided by 3 यहां से और that is यहां से चलो माल लेते हैं जब velocity 0 थी तो displacement 0 था velocity b वी तो displacement x हुआ तो यहां से यह वाली चीज जाएगी 3 x और p upon m और यह सब कुछ power q 1 by 3 ठीक ना समझे रहें यह यहां से velocity निकाल लिए तो अब velocity की जो परपोस्टरिटी बढ़ेगा x के साथ 1 by 3 क्योंकि बाकि सारे constant थे तो यहां से बच्चों देखोगे तो अपना d option match कर जाता है thanks for watching this video bye bye take care जाता है